दुनिया की आठ ऐसी अजीब औ गरीब कारें जिनको देखकर आप अपनी आँखों पर विश्वास नहीं करेंगे नमबर आठ टी एफेक्स फ्लाइंग कार ये कार काफी ज्यादा अमेजिंग है जी हाँ इस कार के होते हुए आपको ट्रैफिक वगेरा की दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा क्योंकि ये कार जमीन पर चलने के साथ साथ आसमान में भी उड़ती है पोई इसे चलाने के लिए आपको पाइलट का लाइसेंस भी नहीं लेना पड़ेगा क्योंकि यह autopilot car है इसे tack off और जमीन पर land करने के लिए रेन्वे की भी कोई जरूरत नहीं पड़ती है और इस car में 4 seat है जिस पर 4 लोग बैठ सकते हैं यह car 160 km प्रति घंटा की speed से चलती है और वही यह एक बार में 500 मील तक का सफर तैय कर सकती है नमबर साथ बीमड़ी एसेटा यह car 1990 के दशक में लांच होई थी और जब बीमड़ी एसेटा कार लांच होई थी तब यह car लोगों के बीच काफी लोग प्रिया हो गई थी और जमकर खरीदी भी गाई बीमड़ी उ कंपनी की तरफ से आने वाली यह car काफी छोटी थी और इसमें सिर्फ दो लोग ही बैठ सकते थे और इस car को 45 अलग-अलग color में लांच किया गया था इस गाड़ी का gate सामने की तरफ से खुलता था जो इस गाड़ी की डिजाइन को और भी ज्यादा attractive बना देता था और क्या यह car फिर से लांच हो तो आप इसे खरीदना चाहेंगे comment में जरूर बताना नमबर 6, flat mobile car आपने अपनी जिंदगी में तो बहुत अच्छी अच्छी car देखी होगी लेकिन मैं दावे के साथ कह सकता हूँ आपने ऐसी बॉनी कार कभी नहीं देखी होगी जी हाँ, इस car की उंचाई बहुत ही कम है और इस car को bird lowest car का दरजा भी मिला हुआ है इस car में jet engine का भी इस्तिमाल किया गया है जिससे यह car रोड पर चीते की रफतार से हवा को चीरती हुई दौरती है और वही अगर बात करें इस car की top speed की तो यह car एक 160 किलो मीटर प्रती घंटा की speed से दौरती है इसके नाम दुनिया की सबसे लंबी car होने का world record दरज है इस car में सभी सुविधाएं मौजूद हैं और यह car इतनी बड़ी है कि इसके उपर एक helicopter को भी land किया जा सकता है अगर इस car के interior की बात करें तो यह काफी luxury है और अगर आप इसके अंदर बैठेंगे तो आपको 5 star hotel वाली feel आएगी यह car 100 feet लंबी है और इस car पर एक helipad swimming pool जैसी कई चीज बनी हुई है और इस car में total 26 टायर लगे हुए है इस अनोखी car को water car नाम की company ने बनाया है और यह car जिस तरह road पर दौडती है ठीक उसी तरह यह पानी में भी तैर सकती है और पानी पर तैरने की इस car की speed 70 km प्रतिघंटा है जमीन पर भी इस car की speed कम नहीं है जिहां यह car जमीन पर 90 km प्रतिघंटा की speed से दौड सकती है इस car में कोई भी steering wheel नहीं लगा होता है और इस car में सिर्फ एक ही बंदा बैट सकता है इस car को control करने के लिए आपको जिस side इस car को ले जाना होता है आपको उसी side अपना body wet करना होता है और फिर यह बड़ी आसानी से move कर लेती है इसमें कई safety के लिए sensor लगाए गए हैं जो इस गाड़ी को accident वगेरा होने से बचाते हैं और यह futuristic car काफी ज्यादा luxury भी है और इस car का look भी काफी अनोखा है इस car में सिर्फ तीन टायर ही लगे होते हैं जिससे यह अपने आपको काफी अच्छी तरीके से balance कर लेती है नमबर दो Toyota 8 wheeled car आपको जानकर हैरानी होगी कि इस car में 4 टायर के मुकाबले 8 टायर लगे हुए हैं जिहां देखने पर तो यह car बिल्कुल normal car की तरह लगाती है लेकिन इसके पीछे दोनों side में 3-3 टायर लगे नमबर 1, Nautilus car यह car काफी ज्यादा amazing है और इसे पहली बार देखने पर ऐसा लगता है कि यह राजा महाराजाओं के लिए बनाई गई होगी लेकिन हम आपको बता दें यह car किसी राजा महाराजा के लिए नहीं बलकि एक movie के लिए बनाई गई थी इस car को बनाने में 5 साल का वक्त लगा था आप जानकर हैरान रह जाएंगे किस इस car को एक महिला ने डिजाइन किया था इस car की लंबाई 22 फीट है और इसमें 6 टायर लगे हुए है अब यहां तक वीडियो देख ली है तो फिर वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकुल भी मत भूलना धन्यवाद